Hello everyone, welcome to the exam time. Sir ये है हमारा सेशन थ्योरी ऑफ कॉस्ट पे MICRO ECONOMICS चल रहा है अभी हमारा। जल्द ही मैं MICRO ECONOMICS कंप्लीटली खत्म करवाने वाला हूँ। तो देखो, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं कॉस्ट होता क्या है, किसी भी चीज़ को बनाने में जो हमारी लागत लगती है उसे हम कॉस्ट कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये पेन मैं अगर बनाने बैठा हूँ तो इस पेन को बनाने में जो भी मेरी कॉस्टिंग आ रही होगी दो हज़ार, डेढ़ हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, जितने भी आ रहे हैं, या पाँच रुपये, तो वो जो पाँच रुपये वो मेरी क्या हो जाएगी, कॉस्टिंग हो जाती है, वो हमारी क्या हो जाती है, लागत हो जाती है। तो इसको टिपिकल एक economics के डेफिनेशन में, economics के टर्म्स में हम लोग समझना स्टार्ट करते हैं। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहूँगा, जो भी बच्चे पहली बार विजिट कर रहे हो, मुझे पहली बार देख रहे हो, तो चैनल को यार सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ शेयर करो इस वीडियो को। कॉस्ट एनालिसिस, कॉस्ट का मतलब क्या होता है, लागत। जैसा कि मैंने तुम्हें समझाया, किसी भी चीज़ को बनाने में जो हमारे खर्चे होते हैं that is cost. Cost analysis is refers to the study of the behaviour of cost in relation to one और मोर प्रोडक्शन क्राइटेरिया, जिसको नेमली यहां दिया गया है size of an output, scale of operation, prices कितने होंगे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के, and other relevant economic variables. इन सब के प्रॉपर एनालिसिस को नाम दिया जाता है cost and analysis. Cost analysis basically ये तुम्हारे प्रोडक्शन के, जो तुम चीजें प्रोड्यूस करते हो उस प्रोडक्शन के फाइनेंशियल एस्पेक्ट से डील करता है। इट मींस पैसे से, मॉनेटरी टर्म से ये डील करता है। अब यहाँ पे कॉस्ट के अलग-अलग टाइप्स दे रखे हैं। सबसे कंसेप्ट है यहाँ पे फर्स्ट आ जाता है एक्सप्लिसिट कॉस्ट और दूसरा है यहाँ पे इम्प्लिसिट कॉस्ट। एग्जाम्पल से समझना स्टार्ट करते हैं। मान लो तुमने क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट करा या फिर तुमने पीजी कंप्लीट करा, सॉरी अंडर ग्रेजुएट तुमने कंप्लीट किया, तुमने एंट्रेंस दिया, अब आ चुके हो तुम दूसरे शहर में रहने के लिए। तो तुम दूसरे शहर में रहोगे तो तुम्हें यहाँ पे एक घर चाहिए होगा रहने के लिए, घर तो बनाओगे नहीं, तो तुम हॉस्टल या फिर पीजी में रहोगे या फिर रूम लोगे। फॉर एग्जाम्पल तुमने रूम लिया और तुम वो जो रूम का रेंट पे कर रहे हो, वो रूम रेंट पे कर रहे हो थ्री थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो यहाँ पे तुम रहने के लिए थ्री थाउजेंड रुपीज़ पे कर रहे हो, that is your explicit cost. तुम किसी बाहर वाले को पे कर रहे हो रहने के लिए। जस्ट मैं एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ। यही मान लो तुम्हारा घर है, ठीक है, यहाँ पे तुम बनारस आए पढ़ने के लिए, वाराणसी आए तुम पढ़ने के लिए, एक बच्चा आता है यहाँ पे। मान लो एक बच्चा यहाँ का लोकल है, वो अपने घर में रह रहा है, तो घ-, उस घर का भी तो रेंट अप्रॉक्स तीन हज़ार तो होगा ही यार, जिस रूम में वो रह रहा है। तो ये क्या वो अपने पापा को जाके पे कर रहा है? द आंसर इज नो, वो उसके खुद का घर है, तो वो उसके लिए क्या हो जाता है, इम्प्लिसिट कॉस्ट। इम्प्लिसिट कॉस्ट, ठीक है। तो दो बच्चों का यहाँ पे कैसे देख रहे हो डिफर हो रहा है, उसके लिए एक्सप्लिसिट हो रहा है, इसके लिए इम्प्लिसिट हो रहा है। तो सम बताने का पर्पस ये है कि तुम इस डेफिनेशन को समझो। Explicit cost are those payments, ये वैसे कॉस्ट, वो ये वैसे पेमेंट्स है जो कि हम फैक्टर्स को पे करते हैं जिसको कि हमने फर्म के बाहर से हायर करा हो। जैसा कि मैंने तुम्हें हॉस्टल का केस समझाया, पीजी का केस समझाया, तुम्हारा घर होता तो तुम्हें चार्ज पे नहीं करने पड़ते।
They are monetary payments made by the entrepreneur. यहाँ पे एंटरप्रेन्योर पेमेंट करता है फॉर परचेजिंग और hiring the services of various productive factors. ठीक है, लेबर्स को लाया तुमने, लेबर्स को वेजेस पे कर सकते हो। अगर वो काम तुम खुद से कर सकते तो तुम्हें वेजेस पे नहीं करने पड़ते, तो that is your explicit cost. जब हम खुद के प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करते हैं उसे हम लोग नाम देते हैं implicit cost. When we use self owned resources, और वो जो पेमेंट होते हैं उसको नाम दिया जाता है इम्प्लिसिट कॉस्ट। समझ गए? चलो अब बात करते हैं economics कॉस्ट की। तो इसे मैं डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूंगा, इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं यहाँ पे। economics कॉस्ट जो होता है, इकोनॉमिक कॉस्ट, ये दो चीजों से मिलकर बना होता है, एक्सप्लिसिट प्लस इंप्लिसिट। economics को, इकोनॉमिक कॉस्ट जो होता है इसको इकोनॉमिस्ट ने अलग तरीके से बताया, ठीक है, किसको? प्रॉफिट्स को, प्रॉफिट्स की मैं बात कर रहा हूं। इसको इकोनॉमिस्ट ने अलग तरीके से बताया और अकाउंटेंट्स ने अलग तरीके से बताया। तो अकाउंटिंग प्रॉफिट क्या होता है? जब हम अपने टोटल रेवेन्यू में से टोटल एक्सप्लिसिट कॉस्ट को निकालते हैं, that is our accounting profit. लेकिन इकोनॉमिक प्रॉफिट क्या कहता है? नहीं यार, मैं तो इकोनॉमिक कॉस्ट को तब मानूंगा जब उसके अंदर एक्सप्लिसिट इंप्लिसिट दोनों आ जाए। प्रॉफिट को मैं तब जनरेट करूंगा जब मैं टोटल रेवेन्यू से टोटल इकोनॉमिक कॉस्ट निकालूंगा। It means इसमें एक्सप्लिसिट भी आ गया और इसमें इंप्लिसिट भी आ गया। समझ गए इस चीज को? क्लियर है बेसिक? चलो अब आ जाता है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बचपन से पढ़ते हैं, the next best alternative foregone, next best alternative foregone. अच्छा, ये कंसेप्ट जो है इंट्रोड्यूस किया गया था डेवन फोर्ड के द्वारा, ये चीज याद रख लेना। ये चीज हमें पता होनी चाहिए कि हमारे इकोनॉमी में जो रिसोर्सेस हैं वो है लिमिटेड और हमारी जो वांट्स हैं वो होती हैं अनलिमिटेड। तो कहीं ना कहीं कुछ ना अपॉर्चुनिटीज को हमें करना होता है सेक्रीफाइस, और उसे हम नाम देते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। जब किसी एक वस्तु के लिए तुमने दूसरे वस्तु को सेक्रीफाइस कर दिया, that is your opportunity cost. तुम्हें बनना था चार्टर्ड अकाउंटेंट, अब तुम दूसरे फील्ड में जाने लगे फॉर the various reasons, तो तुमने यहाँ पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, तुम्हारा सेक्रीफाइस हुआ। जस्ट मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखना, एग्जाम्पल दे रखा है, एक लेबर एक कॉटन इंडस्ट्री में काम कर रहा है, उसका जो वेज रेट कितना है, हजार रुपये, ठीक है, पर मंथ उसे हजार रुपये मिल रहा है। अब उसे हजार या हजार से ज्यादा मिल सकता है अगर वो जूट इंडस्ट्री में जाता है तो, लेकिन लेबर तभी अग्री करेगा जब उसे हजार रुपये से ज्यादा मिले। अब हजार रुपये जब उसे मिलना है तो वो क्यों जाएगा? जब उसे हजार रुपये से ज्यादा मिल जाए तो वो अग्री कर जाएगा। तो यहाँ पे अगर मान लो लेबर चला जाता है तो वो क्या कहेगा कि मैंने यहाँ पे बारह सौ रुपये के लिए हजार को सेक्रीफाइस करा, ठीक है, क्योंकि मुझे जूट इंडस्ट्री 1200 ऑफर कर रही थी और कॉटन इंडस्ट्री मुझे हज़ार रुपये ऑफर कर रही थी। तो कॉस्ट जो होता है, the second alternative is foregone. Analyse किया गया है, इसको एनालिसिस की गई है cost of production of firm को दो वेरियस एस्पेक्ट्स देखे गए हैं, फिक्स्ड एस्पेक्ट और the second one is variable aspect या फिर वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स्ड जो होता है जिसमें हम फिलहाल कोई चेंजेस नहीं कर सकते हैं, वेरिएबल में भी हम चेंजेस कर सकते हैं। और ये बात मैंने किसकी बताई तुम्हें, शॉर्ट रन की। लॉन्ग रन में फिक्स्ड भी वेरिएबल्स बन जाते हैं, मतलब सारे कॉस्ट जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, वेरिएबल हो जाते हैं। तो अगर मैं बात करूं फिक्स्ड कॉस्ट की, तो ये वैसे एक्सपेंडिचर हैं जो कि हमें इनकर हमें होना ही है, मतलब चाहे हम बनाएं या ना बनाएं, चाहे हम इस्तेमाल करें या ना करें, वो खर्चे हमारे होने वाले हैं। वो डिपेंड करता है लेवल ऑफ आउटपुट पे। लेवल ऑफ आउटपुट कुछ भी चेंज कर दो, whatever level of output, fix cost remains the same. तो अब यहां पे सबसे पहले एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट दे रखा है, इसका फॉर्मूला समझना। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कितना हुआ और तुम्हारे गुड्स कितने हैं, नंबर ऑफ गुड्स कितने हैं। टीएफसी को जब तुम क्वांटिटी से डिवाइड करते हो तुम्हारा निकल कर आ जाता है average fixed cost. Variable cost की बात करूं तो ये वेरी करते हैं with the output. These cost vary with the every change in output. मतलब जैसे जैसे तुम आउटपुट चेंज करते जाओगे तुम्हारे कॉस्ट भी चेंज करेंगे। तुम्हें मान लो आउटपुट बढ़ाना है, तुमने एक्स्ट्रा लेबर लगा दिया तो कॉस्ट बढ़ाना यार, एक्स्ट्रा रिसोर्सेज तुम्हें चाहिए। इसे हम लोग डायरेक्ट कॉस्ट भी बोलते हैं, ये चीज़ याद रख लेना। अच्छा, फिक्स्ड कॉस्ट को हम लोग सप्लीमेंट्री कॉस्ट भी बोलते हैं, ये चीज़ याद रख लेना। एवरेज वेरिएबल कॉस्ट कैसे निकलता है, तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट अपॉन में नंबर ऑफ गुड्स। टीवीसी को जब हम लोग क्वांटिटी से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, वेरिएबल कॉस्ट आ जाता है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे समझाया गया है टोटल, एवरेज और मार्जिनल कॉस्ट, तीनों को समझाया गया है। हमारा एवरेज कॉस्ट कैसे निकलता है ये चीज़ हमें समझना होगा। एवरेज कॉस्ट अगर हमें हमारा प्रोडक्ट का निकालना हो तो हमारा जो टोटल कॉस्ट आता है उसको क्वांटिटी से हम लोग डिवाइड करते हैं। अब ये चीज़ हमने देख लिया कि हमारा जो टोटल कॉस्ट होता है वो दो चीज़ों से मिलकर बना होता है। क्या क्या चीज़ें, तो टोटल कॉस्ट जो होता है हमारा उसमें दो चीज़ें होंगी, एक फिक्स्ड खर्चा तो होगा ही टोटल फिक्स्ड कॉस्ट, और दूसरा टोटल वेरिएबल खर्चा होगा। तो इससे क्या हमारा बनता है, टोटल कॉस्ट। और एवरेज कॉस्ट का फॉर्मूला क्या है, टोटल कॉस्ट अपॉन में क्वांटिटी। तो हम लोग ये भी लिख सकते हैं T F C plus T V C upon में क्वांटिटी। समझ गए इस चीज को, ठीक है। अब देखो, जब हम लोग टीएफसी को क्वांटिटी से डिवाइड करते हैं हमारे पास क्या आ जाता है, एएफसी। और जब हम लोग, अ, टीवीसी को डिवाइड करते हैं क्वांटिटी से हमारे पास आ जाता है AVC. It means AVC plus AFC is equals to average total cost. हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
मतलब average cost is equals to ये लगा सकते हो ना A V C plus A F C, हाँ लगा सकते हैं। अब देखो यहाँ पे बताया गया मार्जिनल कॉस्ट जो होता है ये एडिशनल कॉस्ट होता है। क्यों होता है? जब हम लोग एडिशनल यूनिट लगाते हैं, एडिशनल यूनिट जो हम लोग प्रोड्यूस करते हैं उसके वजह से जो हमारी एक्स्ट्रा लागत लगती है, एक्स्ट्रा हमारे खर्चे होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं मार्जिनल कॉस्ट। तो मार्जिनल कॉस्ट का फॉर्मूला होता है टी सी एन अपॉन में, sorry T C N minus में टी सी एन माइनस वन, ये चीज याद रख लेना। चलो अब बात कर लेते हैं cost of production of firm की। यहां पे देखो वेरियस प्रोडक्शन यूनिट्स दे रखे हैं, ठीक है, यूनिट्स हम लोग बढ़ाते जा रहे हैं। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट हर एक लेवल पे सेम है। अब यहाँ पे समझने वाली क्या बात है हमें, वेरिएबल कॉस्ट को अगर ऑब्जर्व करो, जब जीरो यूनिट था तो भी हमारा टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कुछ ना कुछ लग रहा था, लेकिन टोटल वेरिएबल कॉस्ट हमारा डैश था, खाली था, कुछ भी नहीं था। जैसे हमने एक यूनिट इंट्रोड्यूस करा हमारा वेरिएबल कॉस्ट तीस लगा, फिर हमने दो करा फोर्टी एट हुआ, फिर सिक्सटी टू हुआ, फिर सेवेंटी सिक्स, फिर नाइन्टी, फिर वन जीरो नाइन, वन फिफ्टी। तो इससे क्या हमें समझ आ रहा है, हमारा टोटल वेरिएबल कॉस्ट कर्व जो है वो कंटिन्यूअसली बढ़ता जा रहा है। लेकिन वहीं जब बात होती है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट की, तो ये एक टाइम पे बढ़ता है तो एक टाइम पे घटता है, जैसे कम होता जाता है, बेसिकली बढ़ता घटता नहीं है। मैं अगर तुम्हें बताऊं एक स्टेज पे ये कांस्टेंट रहता है, फिर धीरे धीरे कम होना स्टार्ट करता है, fifty, thirty three point three, twenty five, twenty, sixty point seven, forty point three. तो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कम होता जाता है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट हमारा बढ़ता जाता है। तो ये चीज़ समझ लिए। अब इसको तुम्हें ग्राफ से समझना होगा। देखो इसलिए यहाँ पे टोटल कॉस्ट है, ये रहा total variable cost, total fixed हर एक लेवल पे क्या है, कांस्टेंट है, देख पा रहे हो। तो इसके रिलेशंस को तुम्हें कॉस्ट चैप्टर में स्टडी करना होगा। देखो बहुत कम चांसेस है कि तुम्हारे कॉस्ट से क्वेश्चंस निकले, ठीक है, मैं दिखा दे रहा हूँ स्लाइड्स वगैरह। यहाँ पे तुम्हें एवरेज एंड मार्जिनल कॉस्ट के रिलेशन को समझाया गया है, एसी एंड एमसी के बीच का रिलेशन बताया गया है। और भी अगर तुम्हें दिखाऊं तो रिलेशन बताया, एसी एमसी को यहाँ पे पॉइंट्स में डाल दिया गया। फिर एवीसी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट और मार्जिनल कॉस्ट के बीच के रिश्ता को भी बताया, जैसे एवीसी हो गया और ये हो गया एमसी, इसके रिलेशंस को कहाँ एक्सप्लेन किया ये देख लो इन पॉइंटर्स में। तो एक एक करके सबको यहाँ पे रीड करना होगा, बहुत बेसिक्स है। एक लाइन पढ़ा, ग्राफ पे तुमने पॉइंट आउट पॉइंट पॉइंट आउट किया, इससे चीज़ें तुम्हें क्लियर होती जाएंगी। तो इन सब चीज़ को खुद से पढ़ना स्टार्ट कर देना। देखो शॉर्ट रन में कुछ नहीं है, लॉन्ग रन में अगर तुम्हें बता दूं लॉन्ग रन कॉस्ट कर्व क्या होगा, एल टी सी अपॉन में क्वांटिटी। इसमें तुम्हें मैं बता दूं सारे ही फिक्स फैक्टर्स क्या हो जाते हैं, fix factors of production vary कर सकते हैं, वेरिएबल हो जाते हैं। फर्म अगर चाहे तो अपने स्केल तक को चेंज कर सकती है, ठीक है। तो इसमें तुम्हारा जो कर्व होगा कुछ इस प्रकार से बनता है। इसमें अलग अलग short run average cost curves होते हैं, S A Cs one two three four. ये जो छोटे छोटे कर्व्स देख रहे हो तुम, ये जो छोटे छोटे कर्व्स हैं, इन सब कर्व से मिलकर जो हमारा, जब हम इन सारे कर्व को जब हम ऐड कर देते हैं, जो हमारा कर्व बनता है वो होता है लॉन्ग रन एवरेज कर्व, ठीक है, long run average cost curve, और इसे हम लोग नाम देते हैं इन्वेलप कर्व। तो ये चीज समझ लेना, यहाँ पे M one, M two, M three, M four जो देख पा रहे हो ये प्रोडक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और P one, P two, P three ये एवरेज कॉस्ट को बना रहा है। तो लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट कैसा बनता है, एस एस सी कैसा हुआ, स्टार्टिंग में एस एस सी घटता है फिर बढ़ता है, फिर से दूसरा एस एस सी वैसे, तीसरा ऐसे, चौथा ऐसे, और इन सबको जब ऐड कर दिया जाता है हमारा बन जाता है एल ए सी कर्व। याद रहेगा ये चीज़, कुछ नहीं है। तो मार्केट एनालिसिस वाले सेशन में मिलते हैं, एंड करते हैं सेशन को। तुम्हारा होमवर्क क्या रहा कि शॉर्ट रन वाले कर्व को पढ़ लेना। शॉर्ट रन यहां से स्टार्ट है, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं साइड हो गया। फिर इस रिलेशनशिप को प्रॉपर तुम यहां से समझ लेना, ठीक है। चलो एंड करते हैं अपने सेशन को। उससे पहले मैं एक चीज बता दूं, जो भी बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं for C U E T P G exam, वो ज्वाइन कर सकते हैं EXAMTYM के अल्टीमेट बैच को, जहां पे कंप्लीट कोर्स कवरेज होगा, वो भी नॉमिनल प्राइस पे। रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, लाइव क्लासेस हैं, पीडीएफ नोट्स है, पीवाईक्यूज, ऑनलाइन टेस्ट और डाउट सेशन है। तो अगर इनरोल होना है जाके प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करो, कोर्स सेक्शन, स्टोर सेक्शन में जाके उसे ज्वाइन कर लो। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.